Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं क्लास नाइन्थ की एसएसटी की बुक का फर्स्ट चैप्टर के Qustion Answers. तो ये जो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है फाइव, आज हम वो डिस्कस करेंगे एंड जो फिफ्थ क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम हो रही थी हम उसे भी डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हमने वीडियोस बनाई हुई हैं इसी लेसन से रिलेटेड, जो कि राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से रिलेटेड है। तो उसमें आपको पूरा लेसन पढ़ाया गया है, तो आप पहले उस लेसन को अच्छे से रीड करना, जिससे आपको हर एक बात प्रॉपर वे में समझ में आ जाएगी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से रिलेटेड। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, 1823 में अंग्रेजों ने सबसे अंत में राजस्थान के किस रियासत के साथ संधि की? यानी कि अंग्रेजों ने राजस्थान में जितनी भी रियासतें थी उस समय राजस्थान में 19 रियासतें थी, तो उन सभी रियासतों के साथ क्या है, संधि की थी। तो सबसे लास्ट में कौन सी रियासत ने संधि की थी? तो इसका आंसर आएगा सिरोही। सेकंड क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति आरंभ होने के समय राजस्थान में कहाँ कहाँ सैनिक छावनियाँ थी? यानी कि जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति राजस्थान में हुई थी तब अंग्रेजों ने कहाँ कहाँ पर राजस्थान में सैनिक छावनियाँ बनाई थी? तो राजस्थान में टोटल छः छावनियाँ थी और ये कहाँ पर थी? फर्स्ट है एरिनपुरा, जो कि पाली में आता है। सेकंड नीमच, जो कि मध्य प्रदेश में आता है, लेकिन इसके इस जो क्षेत्र है या फिर ये जो छावनी है इस पर कंट्रोल राजस्थान का ही था और राजस्थान में जो मेवाड़ जगह थी यानी कि जो मेवाड़ रियासत थी उसका कंट्रोल था। थर्ड है नसीराबाद, जो कि अजमेर में है। फोर्थ है ब्यावर, ये भी अजमेर में है। फिफ्थ है देवली, जो कि टोंक में है। और सिक्स्थ छावनी है जो वो है खैरवाड़ा, जो कि उदयपुर में है। इससे आप ट्रिक के अकॉर्डिंग भी याद कर सकते हो। एनी ने मेरा ब्याह नहीं देखा। ए से एरिनपुरा, नी से नीमच, ने से नसीराबाद, फिर ब्याह है जो उससे ब्यावर, दे से देवली और ख से खेरवाड़ा। एंड इसके बाद जो थर्ड क्वेश्चन है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का आरंभ किस दिनांक को हुआ? यानी कि भारत में क्रांति अलग टाइम पर हुई थी और राजस्थान में क्रांति की शुरुआत है जो वो अलग दिनांक को हुई थी। तो राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है वो 28 मई अठारह सौ सत्तावन को हुई थी। और ये कहाँ से शुरू हुई थी? तो ये नसीराबाद से शुरू हुई थी, जो कि अजमेर में है। फोर्थ क्वेश्चन है, राजस्थान के उन तीन प्रमुख स्थानों का नाम बताएं जहां अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में सैनिक विद्रोह हुआ। यानी कि कौन-कौन से ऐसे क्षेत्र थे जहां पर सैनिक विद्रोह हुआ। तो यहाँ पर आपको मेन ये ध्यान देना है कि यहाँ पर सैनिक विद्रोह पूछा है। एंड एक जो छा-, छावनी थी वो कोटा में थी, सॉरी वहाँ पर क्या था कि कोई छावनी नहीं थी, लेकिन वहाँ पर विद्रोह हुआ था। और वो जो विद्रोह है वो किसने किया था? तो वो वहाँ की जो कोटा की जनता है उन्होंने ही किया था। टोटल जो छः छावनियाँ हैं उसमें कोटा का नाम नहीं आता है, बट वहाँ पर भी विद्रोह हुआ था।
तो यहाँ पर पूछा गया कि तीन ऐसे स्थान बताने हैं जहाँ पर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी। तो यहाँ पर जो फर्स्ट है वो है नसीराबाद, जो कि अजमेर में है। सेकंड आप लिख सकते हो नीमच, जो कि मध्य प्रदेश में है। और थर्ड है देवली, जो कि टोंक में है। तो इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, फिफ्थ, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा डाउट था। तो इसमें क्वेश्चन दिया हुआ है, राजस्थान के उन तीन राजाओं के नाम बताइए जिसमें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में क्रांतिकारियों का समर्थन किया। यानी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ऐसे कौन से राजा थे जिन्होंने अंग्रेजों का साथ ना दिया, यानी कि अंग्रेजों की हेल्प नहीं की थी बल्कि क्रांतिकारियों की हेल्प की थी। तो अगर आप बुक का पूरा लेसन भी रीड करोगे तो भी वहाँ पर क्या है कि प्रॉपर वे में डायरेक्ट बात नहीं कही गई है। तो यहाँ पर एक शासक था निम्बाहेड़ा का, जिसका नाम था फिरोज शाह। तो ये जो व्यक्ति था फिरोज शाह, इसने अपने आप को निम्बाहेड़ा का राजा बताकर जनता का नेतृत्व किया था, यानी कि जनता को क्रांति करने के लिए कहा गया था। इसके बाद सेकंड आपकी बुक में लिखा हुआ है जोधपुर के महाराजा, बट यहाँ पर महाराजा का नाम नहीं दिया हुआ है। और आप यहाँ पर तख्त सिंह नहीं लिखोगे क्योंकि जो तख्त सिंह है उन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था। मे बी अंग्रेज तख्त सिंह से पहले के जो महाराजा थे उन्होंने इनकी हेल्प की थी क्रांतिकारियों की। और जो जोधपुर के महाराजा थे उन्होंने सिंघवी के कुशल राज के नेतृत्व में क्रांतिकारियों की हेल्प की थी। यानी कि जो औवा के ठाकुर कुशाल सिंह थे, जब वो लड़ाई करने के लिए जा रहे थे अंग्रेजों के साथ, तब जोधपुर के जोधपुर के जो महाराजा हैं उन्होंने सिंघवी कुशल राज के नेतृत्व में अपनी सेना भेजी थी। इसके अलावा एक व्यक्ति का नाम आता है सिरोही के शिव सिंह। तो जो शिव सिंह है उन्होंने क्रांतिकारियों की हेल्प की थी। इसके साथ ही उन्होंने एक नारा भी दिया था, और वो क्या नारा था? चलो दिल्ली मारो फिरंगी। तो अब ये जो क्वेश्चन है इसमें काफ़ी ज़्यादा डाउट है। अगर आप नेट पर भी सर्च करोगे तो भी आपको प्रॉपर वे में इसका आंसर नहीं मिलेगा, लेकिन हम यहाँ पर आपको यानी कि पूरे प्रूफ के साथ बता रहे हैं, इसका जो आंसर है वो हम देख लेते हैं। तो आपको क्या करना है कि इसमें पहला जो है इसमें लिखा हुआ है तीन राजाओं के नाम बताने हैं। तो जो हमारे प्रूफ यानी कि पक्के हैं कि हमें पूरा श्योर है कि इन राजाओं ने क्रांतिकारियों की हेल्प की है, तो फर्स्ट है सिरोही के शिव सिंह, आपको ये नाम लिख देना है क्योंकि ये सही है। सेकंड, आप अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ोगे तो इसमें लिखा हुआ है डूंगरपुर रियासत का वह शासक जिसे अंग्रेज हुकूमत द्वारा बर्खास्त कर वृंदावन भेज दिया गया था। यानी कि डूंगरपुर रियासत के कौन से राजा थे, तो उनका नाम है जसवंत सिंह सेकंड। अब अंग्रेजों ने अगर इन्हें बर्खास्त किया है दैट मीन्स कि इन्होंने अंग्रेजों का विरोध किया होगा। तो इस तरीके से आपका जो क्वेश्चन का आंसर है वो ये भी बन सकता है डूंगरपुर के जसवंत सिंह सेकंड, जिन्होंने अंग्रेजों का विरोध किया था और क्रांतिकारियों की हेल्प की थी। तो यहाँ पर हमारे पास दो नाम हो चुके हैं, एक सिरोही के शिव सिंह और सेकंड डूंगरपुर रियासत के जसवंत सिंह सेकंड। और थर्ड जो नाम है वो भी हम देख लेते हैं।
तो यहाँ पर लिखा हुआ है किस राजा ने नीमच के विद्रोही सैनिकों को अपने यहाँ ठहराकर उनकी हेल्प की? दैट मीन्स कि अगर कोई इंसान, अगर कोई राजा सैनिकों की हेल्प कर रहा है दैट मीन्स कि उन्होंने अंग्रेज़ों का विरोध किया और क्रांतिकारियों की हेल्प की। तो यहाँ पर इसका जो आंसर है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है शाहपुरा के राजा लक्ष्मण सिंह। तो आपका ये भी आंसर बन सकता है। थर्ड आप जो राजा है उनका क्या नाम लिखोगे? शाहपुरा के राजा लक्ष्मण सिंह। और जो निम्बाहेड़ा के बारे में आपको बात बताई है, उसमें क्या था कि निम्बाहेड़ा के जो फिरोज शाह थे, उन्हें, उन्होंने अपने आप को क्या है, राजा बता दिया। और वहाँ के जो क्रांतिकारी हैं, जो भी जनता थी जिन्होंने क्रांति की थी, उनको पूरा सपोर्ट किया। इसी कारण अंग्रेज़ों ने क्या है कि उस पर जो निम्बाहेड़ा क्षेत्र है उस पर अधिकार कर लिया था। और किसकी हेल्प से किया था? मेवाड़ की हेल्प से। दैट मीन्स कि आपका जो निम्बाहेड़ा आंसर है वो भी सही है। तो यहाँ पर आपको चार राजाओं के नाम बता दिए गए हैं एंड आपको दिखा भी दिया गया है कि बुक में लिखा हुआ है, तो उस तरीके से आपका जो आंसर है वो गलत नहीं होगा। तो यहाँ पर जो जोधपुर के महाराजा हैं तो बुक में नहीं बताया गया है उन महाराजा के नाम, तो आप जोधपुर के महाराजा मत लिखना, एक सिरोही का नाम लिख लेना, सेकंड आप लिख लोगे डूंगरपुर रियासत का, और थर्ड आप लिख लोगे यहाँ पर लिखा हुआ है शाहपुरा के राजा लक्ष्मण सिंह का। सो होपफुली आपको ये जो पांचों क्वेश्चन है वो समझ में आगे होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें comment सेक्शन में बता सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। So thank you friends for watching my video. Thank you.